हेलो फ्रेंड्स, आप सबका हमारे YouTube channel the efficient engineer में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है, हम किसी भी पंप का प्रेशर कैसे पता करें कि उस पंप का discharge प्रेशर कितना है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोज़ को लाइक कीजिए। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं अपना टॉपिक कि हम किसी पंप के प्रेशर को कैसे पता करें कि इस पंप का discharge प्रेशर कितना होता है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों ने अपने प्लांट्स में देखा होगा, आपके प्लांट्स में बहुत टाइप के पंप लगे हुए होते हैं। अगर आपको पता करना है कि इस पंप का discharge प्रेशर कितना है तो आपको सिंपल करना क्या है, आपको उस पंप की नेम प्लेट को देखना है। जब आप उस पंप की नेम प्लेट को देखोगे तो उस पंप की नेम प्लेट पर आपको एक टर्म दिखाई, लिखी हुई दिखाई देगी, हेड। फ्रेंड्स, उस हेड को आप सपोज करिए आपने कोई पंप देखा, उसका आपने देखा कि उसका हेड जो है वो एच से डिनोट करते हैं हम, लिखा है 40 मीटर। तो फ्रेंड्स, सिंपली करना क्या है, आपको उसे 10 से डिवाइड कर देना है, यानी 10 से उसका भाग कर देना है। जब आप उसका 10 से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास वैल्यू आएगी 4, यानी उसका प्रेशर हुआ फ्रेंड्स 4 बार। 4 बार लगभग 4 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर होता है। आपको किसी पंप पर हेड जो है मीटर में ना होके फुट में भी हो सकता है, तो आपको सिंपली उसे फुट को फीट जो है वो आपका दिया है, आपको उसे मीटर में कन्वर्ट कर लेना है और उसे डिवाइड बाई 10 कर देना है। उससे आपको पता चल जाएगा कि आपके पंप का discharge प्रेशर कितना है। अगर आपको किसी फ्लूइड के लिए बाई न्यूमेरिकल हम प्रेशर कैसे निकालते हैं तो उस पर भी मैं एक जल्दी ही वीडियो बनाऊंगा कि फॉर्मूले से हम किसी पंप का discharge प्रेशर और पंप कितनी पावर कंज्यूम करेगा चलने के लिए कैलकुलेट कैसे करते हैं, वो मैं जल्द वीडियो अपलोड करूंगा। तो फ्रेंड्स, thank you.